नमस्कार दोस्तो, स्वावत है आप सभी का एक बार फिर से, जिहां दोस्तो, पूरे दिन की कई महतपूर और बड़ी खबरे निकल कर सामने आ रही है, जानेंगे सभी खबरों को विस्तार से, तो दोस्तो, खबरों में आगे बढ़ने से पहले ये वीडियो को एक प्यार भर लाइक जरूर कर दें और ताजा ख़परों को जानने के लिए चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लें तो देखते हैं पहली बड़ी ख़बर क्या निकल कर आ रही है तो आज की पहली बड़ी ख़बर महराष्ट से आर ये बता दें कि महराष्ट सरकार ने एक बार फिर से महराष्ट में कोरोना कर्फ्यू लगा दिया है जियां दोस्तों बता दें कि महराष्ट में आज से अगले 15 दिनों के लिए सख्त पाबंदिया लागू कर दी गई है जानने कि क्या रहेगा बंद और क्या रहेगा खुला बताते कि महराष्ट में कोरोना का कहर बेकाबू हो चुका इसे देखते हुए महराष्ट की सरकार ने मंगलवार को कोरोना की रोक्थाम के लिए नए सफ्थ दिश्टा निर्देश जारी किये मुखमंदरी उद्धव ठाकरे ने मंगलवार की राज साहरे आठ बजे राज जिक को संबोधित करते हुँ एलान किया कि आने वाले 15 दिनों तक धारा 144 रहेगा उन्होंने कहा कि लोग बिना किसी बहुत जरूरी काम घरों से बाहर ना निकले उन्होंने बताया कि सिर्फ आवर्शक सेवाओं के लिए छूट रहेगी ठाकरे ने कहा कि 14 अप्रेल से 15 दिन के लिए रात 8 बजे से सुबह 7 बजे तक धारा 144 लागू रहेगी दोस्तो जान लिजिए कि क्या खुला रहेगा और क्या बंद रहेगा तो बता दें कि अगले 15 दिन के लिए पूरे राज में बेवजा घूमने पर पूरी पाबंदी आवश्यक काम होने पर ही घरों से निकलना होगा जरूरी सेवाओं को छोड़ कर राज में सब कुछ बंद रहेगा लोकल बसे समेत पबलिक टांस्पोर्ट के सभी साधन खुले रहेगे इकॉमर्स सभीस खुली रहेगी पेट्रॉल पंठ खुले रहेंगे बैंकों में पहले की तरह काम होता रहेगा होटल टेक अवे और होम डेलिवरी कर सकेंगे कंस्ट्रक्शन से जुड़े लोग कामगारों की कंस्ट्रक्शन साइटों के पासी रहने की विवस्था करनी पड़ेगी अगली बड़ी खबर उत्तर परदेश यार यहां बता दें कि इलाहबाद हाई कोड का योगी सरकार को निर्देश नाइट कर्फ्यू छोटा कदम पूर्ण लोगडाउन पर करें विचार बता दें कि यूपी के सभी बड़े शहरों में कोरोना का कहर बढ़ता जा रहा इसे देखते हुए इलाहबाद हाई कोड ने यूपी सरकार को कड़े फैसले लेने को कहा है हाई कोड ने यूपी सरकार को कोरोना संक्रमन के अधिक परभाविश शहरों में दो या तीन सपता के लिए पूर्ण लोगडाउन लगाने पर विचार करने का निर्देश दिया है साथ मेकोड ने ये भी कहा है कि अगर कोई व्यक्ति बिना मास्क के सड़क पर दिखाई दे तो उस पर अबमानना के तहट कारवाई की जाए इसके अलावा सड़क ट्रेकिंग, ट्रेस्टिंग और टीट्मेंट योजना में तेजी लाए जाए शहरों में खुले मैदानों को अस्थाई अस्पताल के तोर पर परियोग में लाया जाए अगर बहुत जरूरी हो तो सम्विदा पर स्टाफ तैनात किये जाए तो आप लोगों को क्या लगता है कि महाराष्ट की तरह उत्तर पर देश में भी लॉगड़ा दी जानी चाहिए आपके क्या सुझा हमें कमेंट करके जरूर बताएं तो बढ़ते हैं अगली बड़ी ख़बर की ओर तो अगली बड़ी ख़बर में बता दें कि चान्द के दिदार के साथ रमजान का मुकदस महीना शुरू आज से पहला रोजा बता दें कि पूरे देश में रमजान का मुकदस महीना आज से शुरू हो रहा है रमजान का चांद मंगलवार को दिखा जिसके बाद मुस्लिम समाज ने अल्ला की अबादत के लिए पूरी तैयारी कर ली है बुदवार को पहला रोजा होगा और बारा मैं को ये समाप्त होगा रमजान के महीने का पहला दस दिन रहमत का होता है आपको बता दे कि रमजान इसलामी कैलेंडर का नौवा महीना होता है दुनिया भर में मुस्लिम समुदाए के लोग इस मौके पर पूरे महीने लोग सुबह से शाम तक उवास करते हैं फिर इफ्तार के बाद खास तरह की नमाज अदा की जाती है गरतलवे कि इस बार कोरोना संकट के कारण पूरी दुनिया में रोज़ेदारों को घरों में ही इबादत करने की सलाह दी जा रही है भारत में भी मुस्लिम धर्म गुरुओं ने भी ऐसी ही अपील की है इतना ही नहीं केंदर सरकार की तरफ से भी मुसल्मानों को रमजान के वक्त भी कोरोना गाईलाइन का कड़ाई से पालन करने की अपील की गई है तो हमारे चैनल के ओर से सभी मुस्लिम भाईयों को रमजान की बहुत-बहुत मुबारक बात तो चलिए दोस्तो बढ़ते हैं अगली बड़ी खबर की हो दोस्तो अगली बड़ी खबर निकल के आरीगे सोना खरीदने को लेकर सरकार का नया नियम एक जून से होगा लागू बता दे कि सोना खरीदने वालों के लिए खास खबर है सोना खरीदने के नियमों में बड़ा बदलाव होने जा रहा है केंदर सरकार ने सोना खरीदने के नियमों में बदलाव करने के तयारी कर ली है सरकार ने एक जुन से गोल्ड खरीदने के लिए हॉल मार्क को अनिवार कर दिया है बिना हॉल मार्क वाले सोने को एक जुन से खरीदा नहीं जा सकेगा न तो आप बिना हॉल मार्क वाले सोने के गहने खरीद सकेंगे और नहीं जोलर्स बिना हॉल मार्किंग वाले गहने बेश सकेंगे बता दे कि एक जुन के बाद से जोलर सिर्फ तीन ग्रेड यानि 22 केरेट दूसरा 18 केरेट और 14 केरेट के सोने ही बेश सकेंगे वहीं गहनों पर हॉलमार्क अनिवारी होगा सरकार के इस आदेश को एक जुन से देश के सभी जोलर्स को मानना होगा सरकार के इस फैसले के बारे में आपकी क्यारा है आप हमें कमेंड करके ज़रूर बताएं बढ़ते हैं अगली बड़ी खबर की ओर दोस्तों अगली बड़ी खबर निकल क्या रही कि रेलवे ने UPBR के लिए शुरू की 14 समर स्पेशल ट्रेन है जान लीजे पूरी जानकारी अपने राज्यों में वापसी को देखते हुए पस्टिम रेलवे ने उत्तर परदेश बिहार और असम के लिए 14 समर स्पेशल ट्रेनों की घोशना की है इससे UP और असम की यात्रियों को काफी रहत मिलेगी इन ट्रेनों को 12 अप्रेल से चलाया जाएगा दोस्तो ट्रेनों की पूरी लिस्ट आप स्क्रीन पे देख सकते हैं तो बढ़ते हैं अगली बड़ी ख़बर की हो तो सरकार द्वारा चलाए जारी इस स्पेशल ट्रेन की लिस्ट में क्या आपके शहर की ट्रेन शामिल है या नहीं आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं और आप अपने शहर का नाम भी ज़रूर लिखें तो बढ़ते अगली बड़ी ख़बर की हो अगली बड़ी ख़बर पस्चिम बंगाल सारी बता दें कि परतिबंध खत्म होते ही बीजेपी पर गरजी सीम ममताब एनरजी बोली मैं फाइटर हूँ बंगाल को नहीं बनने दूँगी गुजराथ बता दे कि भारत निर्वाचन आयोग द्वारा 24 घंटे के परतिबंध के बाद एक बार फिर मुकमंत्री और टीमसी परमुक ममताब एनरजी चुनाव परचार में एक उत पड़ी है सियम ममताब एनरजी ने बारा साथ में एक रैली के दोरान एक फिर से भारती जंता पार्टी को आरे हाथ लिया उन्होंने कहा कि हम बंगाल को गुजराथ नहीं बनने देंगे बंगाल कभी गुजराथ नहीं बन सकता मुझे रोकने का कोई फाइदा नहीं है अपने भाषन में ममताब एनरजी ने खुद को स्टीट फाइटर भी बताया गौरत अलवे की देश के पाँच बड़े परदेशों में विधान सभा चुनाओं को लेकर सियासत गरम है पस्चिब मंगाल में आठ चर्णों में मद्दान होना है जिसमें सेच चार फेज की वोटिंग पूरी हो गई है भारत निर्वाचन आयोग द्वारा सभी राज्यों में दो मई को पड़िनाम गोशित किये जाएंगे इस बार के चुनाओं में पस्चिब मंगाल को लेकर BJP और TMC में बड़ी जंक देखने को मिल रही है CM ममताब एनरजी BJP नेताओं पर हमला बोलने का कोई मौका नहीं छोड़ रही वो चुनाओं आयोग को भी आड़े हाथ ले चुकी है मंगलवार को 12-7 चुनाओं रैली के दोरान CM ममताब एनरजी ने जम कर हमला बोला अपने भाशन में उन्होंने BJP के गुजरात मॉडल की भी धज्या उड़ाई पस्चिम मंगाल की CM ने खुद को स्टीट फाइटर बताती हुए कहा कि बंगाल को कभी भी गुजरात नहीं बनने देंगे मैं युद के मैदान में लड़ूंगी मुझे रोकने का कोई फाइदा नहीं BJP को बता देना चाहते हूँ कि तुम्हारे पास पैसा होटल सभी जाच एजनसिया लेकिन इसके बाद भी BJP ये लड़ाई हार चुगी है क्योंकि मैं फाइटर हूँ बता दे कि चुनाव आयोग ने ममताब एनरजी के चुनाव पर चार पर 24 घंडे का परतिवन लगा दिया था जो मंगलवार शाम आठ बजे खत्म हुआ इसके विरोध में ममताब एनरजी कोलकाता के गांधी पार्क से धर्ने पर भी बैठ गई थी दोस्तों बंगाल की सीए ममताब एनरजी के दावो में कितनी सच चाई आप क्या सोचने इस बारे में हमें कमेंड करके ज़रू बताएं तो बढ़ते हैं अगली बड़ी ख़बर की ओर कि गांधी पर्तिमा के पास बैठ कर धर्ना दिया था कभी ममताब एनरजी के खास सही होगी रहे अधिकारी के खिलाब मीनी पाकिस्तान वाले बयान को लेकर शिकायत दर्ज कराई गई थी सुवेंदू अधिकारी ने दिसंबर में बीजेपी जोईन कर ली थी और पार्टी ने नंदिक राम से उन्हें उमीदवार बनाया है ममताब एनरजी भी अपनी भवानी पूर सीट छोड़कर अधिकारी के खिलाब लड़ने यहां पहुंची हैं दोस्तो चुनाओ के दोरान हिंसा और नेताओ दोवारा दिये गए नफरत फलाने वाले बयान के बारे में आप क्या सोचते हैं अपनी राय अपने सुजाओ हमें कमेंड करके ज़रू बताएं तो बढ़ते अगली बड़ी ख़बर की ओर दोस्तो अगली बड़ी ख़बर निकल क्यारी के कुम्ब मेला में उमडी भीड को फिल्म मेकर राम गोपाल वर्मा ने बताया कोरोना बम पूछा इसका जिमेदार कौन बताते कि कोरोना वाइरस के केस दिन बदिन बढ़ते जा रहे हैं खंड में भी कोरोना का ग्राप तेजी से बढ़ रहा इसी बीच हरीद्वार महाकुंब के आयोजन की लगातार आलोचना हो रही है लोग इस आयोजन को कोरोना बम मान रहे हैं डायरेक्टर राम गोपाल वर्मा ने शाहि स्नान से जुड़ी तस्वीर साजा किये इस फोटो को शेर करते हुए राम गोपाल वर्मा ने भीड को कोरोना एटम बम बताया है बतातें कि राम गोपाल वर्मा सोशल मीडिया पर काफी सक्रिय रहते हैं साथ ही इसके जरिये सामाजिक राजनितिक मुद्दों पर बेबाकी से बोलते भी रहते हैं राम गोपाल वर्मा ने अपने आधिकारिक Twitter अकाउंट पर दो तस्वीरें साजा की हैं इनमें से एक तस्वीर हरीदौर के कुम मेले की है तो वहीं दूसरी तस्वीर पिछले साल दिल्ली की मस्जिद में जमा हुए जमातियों की है राम गोपाल वर्मा ने अपने अगले ट्विट में अलबर्ट आइंस्टीन के विचार का जिक्र करते हुए लिखा कि बाईं और कुम्मेला 2021 और दाईं और जमाद 2020 है और इस मुर्खता का कारण केवल भगवान जानते हैं राम गोपाल वर्मा ने कुम्मेला से जुड़ी तस्वीर को साजा करते हुए लिखा कि जिस चीज़ को आप देख रहे हैं वो कुम्मेला नहीं बलकि ये कोरोना एटम बम है इस बात को लेकर हैरान हो कि इस वाइरल एक्सप्लोजन का जिमेदार आखिर कौन होगा राम गोपाल वर्मा की इस ट्वीट में भारी मात्रा में शद्धालू गंगा में स्नान करते हुए दिखाई देना है बता दे कि इस से पहले एक्ट्रेस रीचा चड़ा और सोनी राजदान ने भी कुम मेला में उमरी भीर को लेकर ट्वीट किया था तो दोस्तो देश में फैली माहमारी के बीच कुम में उमरी भीर क्या सरकार के उपर सवाल उठाती है अपनी राय अपने कमेंट हमें जरूर बताएं तो बढ़ते हैं अगली बड़ी खबर की ओर अगली बड़ी खबर उत्तर प्रदेश यारी बतादे के मुख मंतरी कारियाले में कुछ अधिकारी कोरोना से संक्रमित हुए हैं ये अधिकारी मेरे संपर्ख में रहे हैं इसलिए मैंने एतियातन खुद को आइसोलेट कर लिया और सभी कारी वर्चुली शुरू कर रहा हूँ बतादे कि में कोरोना की रफ्तार थमने की जगा बढ़ती जा रही है हालात ये है कि पहले की तुलना में ज्यादा पॉजिटिव केस दर्ज हो रही है धर्म गुरूओं का सहयोग प्राप्त करने के लिए बैठक बुलाई है वीडियो कॉन्फरेंस में धर्म गुरूओं के साथ बाचित करते हुए सीम योगी ने कहा कि हमें बहुत सतरक्ता की जरूरत है आज से नवरात और कल से रमदान शुरू हो रहा है मेरा सभी धर्म गुरूओं से निवेधन है कि शरदालों से अपील करें कि कोविन दिशा निर्देशों का सकती से पालन करें दोस्तो अगली बड़ी खबर गोवा से हैरी बताते कि गोवा में बीजेपी को बड़ा जठका गोवा फॉर्वार्ड पार्टी ने अंडेश से तोड़ा रिष्टा बता दे कि गोवा में BJP को आज उस वक्त बड़ा जटका लगा जब उसकी सहयोगी पार्टी गोवा फरवार्ड पार्टी ने NDA से रिष्टा तुर दिया गोवा फरवार्ड पार्टी ने राज की भाजपा नीती सरकार पर गोवा विरोधी नीतिया अपनाने का अरोप लगा है और मंगलवार को वो राष्टिय जनतांत्रिक गटबंदर NDA से अलग हो गई चालिस सदस्य गोवा विधान सभा में GFP के तीन विधायक हैं जीएफपी ने 2017 में NDA को मनुहर पारिकर के अगोवाई में भाजपा की सरकार बनवाने के लिए समर्थन दिया था अला कि पारिकर के 2019 में निधन के बाद परमोच सावंद के अगोवाई वाली सरकार में जीएफपी के तीन मंत्रियों को स्थान नहीं मिलने से पार्टियों के भी सम्मन्द ठीक नहीं चल रहे थे उसके बाद जीएफपी की राजिकारी-कारी समीति और राजनितिक मामलों की समीति ने मंगलवार को बैठा की जिसमें NDA से अलग होने का फैसला लिया गया तो खबरों में आगे बढ़ने से पहले आपको याद दिला दें कि अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक कर दें दोस्तों को शेर भी कर दें और ऐसी ही बड़ी और ताजा खबरों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लें तब से उसने दिली और दिली वासियों के हित में कई बड़े फैसले लिया है लोगों के हित में केजरिवाल सरकार ने कई ऐसी योजनाओं को लागू किया है जो पूरे भारत में किसी और राज में देखने को नहीं मिलती है अब केजरिवाल सरकार चादनी चौक की सूरत को बदलने के काम में लग गई है बताते कि चादनी चौक लाल के लिए के ठीक सामने इस्थीत है और वो एतिहासिक रूप से भी काफी माइने रखती है इसके बावजूद चादनी चौक का किसी भी सरकार ने सूध नहीं ली लेकिन केजिवाल सरकार अब इसके सौंदर ये करन में लग गई है चादनी चौक को वर्ल्ड क्लास लुक दिया जा रहा है इसे यहाने वाले परियटकों की सुभीदा को धियान में रखते हुए विक्सित किया जा रहा है कुल मिलाकर सरकार इस आधुनिक रूप देने में लग गई है यहाने जाने वाले लोगों को जाम जैसी समस्याओं का सामना न करना पड़े इसके लिए वहाँ सुभा नौ बज़े से रात नौ बज़े तक मोटर साइकल की आवाजाई पर परतिबन लगा दिया गया है इससे पहले वहाँ हमेशा जाम जैसी समस्याओं बनती थी और लाल किला देखने के लिए आने वाले पर यठक जाम के वज़े से बहत परिशान रहते थे केज़वाल सरकार ने इस समस्या को महसूस किया और अब इस से लोगों के निजात दिलाने के काम में जुट गई है दोस्तो केज़वाल सरकार के इस पहल के बारे में आप क्या सोचते हैं आप अपनी राय हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं तो बढ़ते हैं अगली बड़ी ख़बर की ओर दोस्तों अगली बड़ी कावर भोपाल से आ रहे जिसमें बता दें कि भोपाल में कोरोना का कहर स्थिति को काबू में करने के लिए कैंसिल करनी पड़ी सरकारी करमचारियों की छुट्टियां बता दे कि मध्य परदेश में कोरोना का कहर जारी है जिसकी वज़े से कई जिलों में कोरोना कर्फ्यू लगाया गया है बोर्ड की दस्मी और बार्वी की परिक्षाओं के अलावा MPPSC राज्येवन सेवा की मेंस परिक्षाओं भी अस्थागित कर दी गए इस महामारी से सबसे ज़्यादा इंदौर और भोपाल प्रभावित है जिसे देखते हुए भोपाल के सभी सरकारी अधिकारी और करमचारियों के अवकास पर रोक लगा दी गई है अगली बड़ी खबर में आपको बता दें कि दिल्ली वासियों के लिए खुशकबरी इस नंबर पर मिस्ट कॉल देकर उठाए केजरिवाल सरकार की सभी योजनाओं का लाब बता दें कि अगर आप दिल्ली के निवासियों है तो आपके लिए ये अच्छी खबर है लोगों के हित में ताबरतोर फैसले ले रही अरविंद के जिवाल सरकार ने एक और अच्छा फैसला लिया है दरसल सरकार ने आम लोगों को अपनी विभिन योजनाओं से जोडने के लिए एक मोबाइल नमबर जारी किया है जिस पर मिस कॉल देकर आप सरकार के विभिन योजनाओं का लाब ले सकते हैं बताते हैं कि दिल्ली सरकार में कैबिनेट मंतरी राजेंदर पाल गौतव ने दिल्ली सरकार की योजनाओं से आम जनता को जोडने के लिए 8447004400 नमबर जारी किया है ये नमबर मुखी रूप से दिल्ली सरकार की घरघर राशन योजनाओं को ध्यान में रखकर जारी किया तो अपने इलाके का नाव हमें कमेंट करके जरूर बताएं तो बढ़ते हैं अगली बड़ी खबर की ओर तो अगली बड़ी खबर महरास्टा से आ रही है बता दें कि मुंबई के रेलवे स्टिशनों पर मजदूरों की भारी भीड रेलवे बोला हर साल गरियों में इस तरह की भीड होती है बता दें कि कोरोना महामारी के चलते मुंबई से एक बार फिर परवासी मजदूरों का पलाइन शुरू हो गया है लोगडाउन के आशंका से परवासी मजदूर मुंबई चोड़ने को मजबूर होना है मुंबई के कुरला में लोकमाने तिलक टर्मिनस में परवासी मजदूरों की काफी भीड देखी गई जिसके बाद वहां अफरा तफरी का माहल बना हुआ है लोगों की भीड रोकने के लिए पुलिस को बल प्रियोग भी करना पड़ रहा है वहीं रेलवे ने लोगों को आशंकितना होने के लिए कहा है बता दें कि महराश्ट्रा में बढ़ते कोरोना मामले और लॉकडाउन के आशंका के चलते एक बार फिर से घर वापिस जा रहे हैं लोगों को एक बार फिर पिछली बार की तरह कमाने खाने की चिंता हो रही है यही कारण है कि अपने गाउं जाने के लिए लोग रेलवे स्टेशनों के बार डेरा डालने लगे हैं वहीं कई मजदूर बसों के जरिये भी अपने राजियों के लिए निकल पड़ें इस्टेशनों पर हो रही भारी भीड को लेकर मजद रेलवे के सीपी आरों ने बयान जारी किया है दोस्तों अगली खबर में जान लेते हैं आज के मौसम समाचार को बता दें कि देश के इन हिस्सों में गरज के साथ होगी तेज बारिस बता दें कि AMD का क्या है ताजा अपडेट देश की राज़ानी दिल्ली समेत उत्तर भारत के कई हिस्सों में लोग गर्मी से परिशान है दिल्ली में दिन चढ़ने के साथ ही बहुत तेज धूप हो रही है दिल्ली के सफदर जंग मौसं केंद्र में दिन का दिकतम तापमान 49.2 डिगरी सेलसियथ दर्ज किया गया है दिल्ली NCR के लोग अपरेल के महिने में ही भीशन गर्मी से परिशान है वहीं दूसरी और देश के आनने हिस्सों में भारतिय मौसम विभाग ने बारिश का अलड़ जारी किया है मद्य परदेश, महरास्ट के विधर, तेलंगाना, 36 गड़, औरिशा और पस्चिब मंगाल के कुछ हिस्सों में गरज के साथ बारिश होने का अनुमान है भारतिय मौसम विभाग के अनुसार 14-16 अप्रेल के दौरान, तमिल नाडू, केरल, माहे और करनाटा के दक्षिन और 30 चेत्रों में भी भारी बारिश की संभावना बनी हुई है तो दोस्तों ये थी अब तक की सभी बड़ी खबरों की अपडेट्स, टूडे ब्रेकिंग न्यूज और लेटिस्ट खबरों को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, वीडियो लाइक और शेयर जरूर कर दें अपने दोस्तों और रिलेटिव के स तो दोस्तों आप से फिर मिलेंगे काम की खबरों और सरकार योजनाओं की एक और नई वीडियो के साथ तक तक के लिए धन्यवाद दोस्तों